jharkhand gk trick में आपका स्वागत है। इस वीडियो लेक्चर में हम लोग संपूर्ण BIOLOGY previous year question के सीरीज को कंटिन्यू करते हुए पार्ट थ्री को कवर करेंगे। और इस सीरीज में हम लोग क्या करते हैं, जितने भी क्वेश्चन जेएसएससी ने और जेपीएससी ने अभी तक पूछे हैं उन सभी क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं और ये भी जानते हैं कि ये क्वेश्चन किस टॉपिक से पूछा गया है, क्योंकि ये सारा टॉपिक जो है जेएसएससी और जेपीएससी का फेवरेट टॉपिक होता है और इन्हीं टॉपिक से सारा क्वेश्चन को फ्रेम किया जाता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से, जो कि JSSC CGL 2015 वाले एग्जाम में आया हुआ था। ठीक है, क्वेश्चन क्या था? उन विशिष्ट लक्षणों की पहचान कीजिए जो मनुष्य के चार कक्षीय दिल से जुड़ी हुई है। और इसके लिए हमारे पास ऑप्शंस क्या-क्या अवेलेबल थे। ऑप्शन नंबर ए था, इनमें से एक वेंट्रिकल और दो अट्रिया शामिल है। इनमें से एक वेंट्रिकल और एक अट्रियम शामिल है। यह रक्त सप्लाई में ऑक्सीजन भरने के लिए गिल्स का प्रयोग करता है। यह ऑक्सीजन समृद्ध रक्त से ऑक्सीजन, यहाँ पे रहित लिख लीजिए, ठीक है, ऑक्सीजन रहित रक्त को अलग करती है। अब यहाँ पे ऑप्शन सी ऐसे ही गलत हो जाएगा, क्योंकि चार चैम्बर वाला हार्ट किसका होता है, मनुष्य का भी होता है, और मनुष्य का हार्ट में गिल्स नहीं होता है। ठीक है, तो ये ऑप्शन ऐसे ही गलत हो गया। इसका सही आंसर क्या होता है, हमारे हार्ट में जो चार चैम्बर होता है वो अशुद्ध रक्त को शुद्ध रक्त से अलग करने का काम करता है। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब पहला इंपॉर्टेंट बात कि ये क्वेश्चन कहाँ से आया हुआ है, हम सभी को अभी तक पता चल गया है कि ये क्वेश्चन कहाँ से आता है, एनसीईआरटी से आता है। और हमें कौन सी एनसीईआरटी पढ़नी है, क्लास 11 की एनसीईआरटी पढ़नी है। वहाँ पे हमें एक चैप्टर मिल जाएगा जिसका नाम है शरीर द्रव्य तथा परिसंचरण। इसी चैप्टर में आपको हार्ट के बारे में पूरा डिटेल में हर एक चीज़ बताया गया है। ठीक है, और यहीं पे बताया गया है कि हार्ट में चार चैम्बर होता है, कैसे काम करता है, इसका मेन काम क्या है कि अशुद्ध रक्त को शुद्ध रक्त से अलग करना, और ये कैसे इसको परफॉर्म करता है हर एक चीज इसमें दिया हुआ है। ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं। ये भी क्वेश्चन जो है JSSC CGL 2015 में पूछा गया था। ठीक है, क्वेश्चन क्या है, ब्लू बेबी सिंड्रोम का क्या कारण होता है। हमारे पास ऑप्शंस क्या क्या अवेलेबल है, हार्मोन एल्डोस्टेरोन का स्रोत में वृद्धि, ठीक है, यहाँ एल्डोस्टेरोन है का स्रोत में वृद्धि। दूसरा ऑप्शन क्या है, पेयजल में नाइट्रेट का उच्च स्तर।
तीसरा ऑप्शन क्या है? गुणसूत्र 21 की अतिरिक्त कॉपी जिसका परिणाम स्वरूप औसत बौद्धिक स्तर होता है। चौथा ऑप्शन क्या है? फ्लू और बुखार के साथ विषाणु जनित संक्रमण। ठीक, ये क्वेश्चन देखिए बार बार एक ही टॉपिक से रिपीट हो रहा है। कौन सा टॉपिक है? बीमारी वाला टॉपिक, जिसको हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। ठीक है, वहां पे क्या क्या हम लोगों ने पढ़ा था? इंपॉर्टेंट बीमारी, उस बीमारी का सिम्टम्स और बीमारी का क्या कारण है और बीमारी का इलाज कैसे होता है। ठीक है, और जो वहां पे एक दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जान के मैंने छोड़ दिया था क्योंकि वो क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा गया, उसको हम लोग क्वेश्चन के थ्रू अभी कर रहे हैं। ठीक है, तो चलिए अब इसका आंसर जानते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। अब ये जो क्वेश्चन है ये हमारा जल प्रदूषित होने के कारण होता है। जब जल में नाइट्रेट या नाइट्राइड एसिड की मात्रा बढ़ जाती है तब ये बीमारी देखने को मिलता है। इसीलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, पेयजल में नाइट्रेट का उच्च स्तर। ठीक है, और अगर इंग्लिश में देखें तो क्या हो जाएगा? High nitrate level in drinking water. ठीक है, अब इसके बारे में चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते हैं कि दूषित पेयजल से क्या-क्या बीमारी होती है। ठीक है, और यहाँ से भी क्वेश्चन बनने की काफ़ी ज़्यादा संभावना है। ठीक, तो सबसे पहले चलिए ब्लू बेबी सिंड्रोम के बारे में ही कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देख लेते हैं। अब इसका सिम्टम्स क्या होता है, कैसे हमें पता चलेगा कि ब्लू बेबी सिंड्रोम किसी को हुआ है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि मुंह, हाथ और पैरों के आसपास की त्वचा का रंग बदल जाता है और नीला दिखाई देने लगता है। इसका रीजन क्या होता है, हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया है कि नाइट्रेट का जो है मात्रा पीने वाला पानी में बढ़ जाता है। ठीक है, और अधिकतर ये बीमारी जो है छोटे बच्चों में जन्म के समय होती है, इसलिए इसे एक और नाम से जाना जाता है, उसको क्या बोला जाता है, मेथेमोग्लोबिनेमिया। ठीक है, और इस बीमारी में एक्चुअल में रंग क्यों होता है बॉडी का नीला, क्योंकि नाइट्रेट का मात्रा जब हमारे ब्लड में बढ़ जाता है तो क्या होता है कि ब्लड ऑक्सीजन को ज़्यादा कैरी नहीं कर पाता है। ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और फ्लोराइड से होने वाले बीमारी को भी देख लेते हैं। तो जब पानी में फ्लोराइड की मात्रा बढ़ जाएगी तो कौन सा बीमारी हो जाएगा, हमें कंकाल संबंधी बीमारी हो जाएगा। ठीक है, जब कैडमियम का मात्रा बढ़ जाएगा पानी में तो क्या होगा, इटाई इटाई रोग होगा। ठीक है, ये क्वेश्चन काफी एग्जामों में पूछा गया है। ठीक, और जब पारा जिसे हम लोग एचजी बोलते हैं इसका मात्रा अगर बढ़ जाए तो क्या होगा, हमें न्यूरोलॉजिकल समस्याएं देखने को मिलेगी। और इस बीमारी से रिलेटेड एक बीमारी का क्या नाम है, मीना माटा बीमारी, ठीक है। और मीना माटा बीमारी कब होती है? जब पीने के पानी में बहुत ज्यादा मात्रा में पारा पाया जाता है तब क्या होता है, ये बीमारी हमें देखने को मिलता है, ठीक है। और आखिरी बीमारी क्या हो जाएगा? आर्सेनिक से होने वाला बीमारी। इसमें क्या होता है? कैंसर और त्वचा पे घाव देखने को मिलता है। तो इन पांच चीजों को अच्छे तरीके से हमें याद करना है। ब्लू बेबी सिंड्रोम कब होगा? जब पानी में नाइट्रेट या नाइट्राइट एसिड की मात्रा हाई हो जाएगी, ठीक है। और जब पानी में फ्लोराइड की मात्रा हाई होगी तो क्या होगा? कंकाल संबंधी बीमारी होगी। जब कैडमियम की मात्रा बढ़ जाएगी तो क्या होगा? इटाई इटाई नामक रोग हो जाएगा। और इटाई इटाई रोग होने का क्या सिम्टम्स होगा कि लीवर और किडनी जो है काफी डैमेज हो जाएगी, ठीक है। और पारा से क्या होगा? मीना माटा नाम का रोग होगा। और लास्ट हम लोगों ने क्या पढ़ा? आर्सेनिक। आर्सेनिक से क्या होगा? कैंसर और त्वचा पर घाव हो सकता है। अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और एक और क्वेश्चन को देखते हैं जिसको जेएसएससी ने सीजीएल 2015 में ही पूछा था। अब ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन बस नाम पे डिपेंडेंट है, बाकी ये क्वेश्चन में कोई भी दम नहीं है। अब यहाँ पे क्या पूछा गया है? उपकर्ण ग्रंथि। अब जिसे उपकर्ण ग्रंथि के बारे में नहीं पता है वो इस क्वेश्चन को हल नहीं कर सकता है। हम लोगों ने पूरा ग्लैंड के बारे में ऑलरेडी पढ़ लिया है, ठीक है। और ग्लैंड में हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि तीन प्रकार का ग्लैंड होता है। एक क्या होता है? एक्सोक्राइन, एंडोक्राइन और एक मिक्स्ड ग्लैंड होता है, ठीक है। तो ये उपकरण ग्रंथि को हम लोगों ने कहाँ देखा था? एक्सोक्राइन ग्लैंड के एग्जाम्पल में देखा था। लेकिन वहां पे उपकरण ना लिख के वहां पे क्या लिखा था मैंने? लार ग्रंथि लिखा था, ठीक है। तो लार ग्रंथि को ही उपकरण ग्रंथि बोला जाता है। और लार ग्रंथि का क्या काम होता है? सलाइवा को स्रावित करना, ठीक है। तो चलिए ऑप्शन को पढ़ते हैं। ऑप्शन ए क्या है? मांसपेशियों और तंत्रिका तंत्र को सक्रिय करती है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा गलत। ऑप्शन नंबर बी क्या है? सलाइवा स्रावित करती है। इसका मतलब यही हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और अगर किसी ने लेक्चर नंबर टू नहीं देखा है इस सीरीज का तो वहां पे आपको ये वाला पेज मिल जाएगा जहां पे मैंने एक्सोक्राइन ग्लैंड के बारे में बताया था और एग्जाम्पल दिया था कि एक्सोक्राइन ग्लैंड क्या-क्या होता है, आंसू ग्रंथि, लार ग्रंथि, ठीक है। यहीं से ये क्वेश्चन को पूछा गया है, ठीक। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? मानव शरीर में खाद्य वसा का पाचन अधिकतर कहाँ होता है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ, अधिकतर कहाँ होता है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है, ठीक है। अब चलिए हम लोग ऑप्शंस को देखते हैं। पहला ऑप्शन है मुंह में, भोजन नलिका में, आंत में या तिल्ली में। क्वेश्चन किस एग्जाम में पूछा गया था? जिस एग्जाम के लिए हम लोग प्रिपेयर हो रहे हैं, ठीक है। और BIOLOGY का क्वेश्चन jharkhand में जितने एग्जाम हुए हैं उसमें पांच या छह क्वेश्चन आपको पक्का से देखने को मिलेंगे। पांच या छह क्वेश्चन कितने क्वेश्चन में? बीस क्वेश्चन में। इसका मतलब पच्चीस से तीस परसेंट पूरा BIOLOGY का क्वेश्चन science में आता है, इसलिए हम लोग पहले BIOLOGY को पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। वसा का, प्रोटीन का और कार्बोहाइड्रेट्स का, तीनों का सबसे ज्यादा अधिकतर पाचन या अंतिम पाचन कहाँ होता है? छोटी आंत में होता है, ठीक है। चलिए अब इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देख लेते हैं। अब देखिए, अगर हम लोग खाना को खाते हैं तो पाचन मुंह से ही स्टार्ट हो जाता है। जैसे ही हम लोग खाना को खाते हैं वहां पे हम लोग क्या करते हैं, खाना को छोटा-छोटा भाग में तोड़ देते हैं और यहीं से पाचन स्टार्ट हो जाता है। लार ग्रंथि क्या करती है, यहाँ से सलाइवा निकालती है, खाने को मुलायम बनाती है और जो भी इसका काम है वो करके क्या होता है, ओइसोफेगस, ये जो भोजन नली होती है इसको क्या बोलते हैं हम लोग, ओइसोफेगस, जो हमारे ऑप्शन में आपको देखने को मिला होगा, ठीक है। यहाँ से ये खाना को आमाशय में ले आती है, ठीक है। फिर आमाशय में कुछ गैस्ट्रिक रस निकलता है, ठीक, वहाँ पे खाना का थोड़ा सा पाचन होता है और आमाशय से ये कहाँ चला जाता है, छोटी आंत में चला जाता है। छोटी आंत में ही खाना का जो है पूर्ण पाचन होता है। अब छोटी आंत से क्या होता है, ये बड़ी आंत में जाता है। बड़ी आंत में भी थोड़ा बहुत क्या होता है कि अवशोषण होता है लवण वगैरह का, ठीक है, और वहां से बड़ी आंत से होते हुए ये एनस के द्वारा बाहर निकल जाती है, ठीक। तो अब इससे रिलेटेड पहला पॉइंट क्या हो गया कि हमारा पाचन कहाँ स्टार्ट होता है, मुंह में। मुंह में क्या होता है, लार में एमाइलेज नाम का एक पाचक एंजाइम होता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एमाइलेज। कौन सा एंजाइम होता है, एमाइलेज होता है, जो स्टार्च को शर्करा में तोड़ देता है, ठीक। ये मुंह का काम हो गया। मुंह के बाद कहाँ पे जाता है ये, ये चला जाता है पेट में, ठीक है। पेट में क्या होता है, पेट में अन्न प्रणाली से प्राप्त, अन्न प्रणाली किसको बोलते हैं, ओइसोफेगस को बोलते हैं, ये वाला नली को बोलते हैं, ठीक। अन्न प्रणाली से प्राप्त भोजन को जमा करता है और गैस्ट्रिक रस के साथ मिलता है। गैस्ट्रिक रस के मुख्य घटक क्या-क्या होते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, बलगम और पेप्सिनोजन होता है, ठीक है। इसके बारे में भी हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ था, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है कई बार। एक बार फिर से हम लोग इसको यहाँ पे देख लेते हैं। हाइड्रोक्लोरिक एसिड का क्या काम होता है, जो भी बैक्टीरिया या हानिकारक जीवाणु खाने के साथ हमारे पेट में पहुंच गया है उसको सबसे पहले ये जला देगा और पेप्सिनोजेन एंजाइम को पेप्सिन में कन्वर्ट कर देगा और यही पेप्सिन क्या करेगा, हमारे प्रोटीन को पचाएगा, ठीक है। तो ऐसे पेट में हमारा पाचन होता है और पेट के बाद कहाँ चला जाता है, ये छोटी आंत में चला जाता है, जहां पे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा का पूर्ण पाचन होता है, ठीक है। इसी लाइन से ये क्वेश्चन को बनाया गया था। यहाँ पे क्या होता है, यह अपनी दीवार में मौजूद ग्रंथियों से आंतों का रस पैदा करता है, ठीक है। आंतों का रस क्या करता है, भोजन को आगे पचाने में मदद करता है। छोटी आंत में भी यकृत और अग्नाशय से पाचक रस प्राप्त करती है, जो भोजन के मिश्रण में मदद करती है, ठीक है। मतलब मोटा मोटा आपको ये चीज याद रखना है कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पूरा पाचन छोटी आंत में ही होता है, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या है, इस क्वेश्चन को भी JSSC CGL ने 2015 में पूछा था, ठीक है। क्वेश्चन है, कैक्टस की कुछ किस्म में तने का कौन सा भाग पानी की उपलब्धता के आधार पर तने के बढ़ने और सिकुड़ने में मदद करता है? ऑप्शंस हमारे पास क्या है, रिब्स, बड्स, ट्रंक या स्टोलन। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्टोलन, तने के बढ़ने और सिकुड़ने में मदद करता है। अब कैक्टस से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। अब ये हमारा क्या हो गया, कैक्टस हो गया, ठीक है। अब अगर कैक्टस को आप ध्यान से देखिएगा, इसमें क्या होता है, कांटा होता है, ठीक है, स्पाइक्स होता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पाइंस बोलते हैं, ठीक। प्लांट में क्या होता है, पत्ता होता है, उसी तरह कैक्टस में ये स्पाइन होता है। स्पाइन का क्या काम होता है, सबसे पहला काम होता है कि ये वाटर का जो वाष्पीकरण होता है उसका रेट जो है कम कर देता है। दूसरा क्या काम होता है कि कोई भी कीड़ा वगैरह आए तो इसमें फंस के मर जाता है, उससे जो भी इंपॉर्टेंट खाना इसको लेना है वो ले लेता है। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, दूसरे जानवरों से अपनी रक्षा करता है, कोई जानवर इसे आके खा नहीं सकता है, ठीक है। अब कैक्टस ऐसा सिस्टम क्यों बना रहा है, क्योंकि कैक्टस का पौधा आपने देखा होगा जनरली कहाँ पाया जाता है, रेगिस्तानों में पाया जाता है, क्योंकि कैक्टस के अलावा कोई भी प्लांट का वहां पे सरवाइव करना बहुत मुश्किल होता है। कैक्टस इसलिए सरवाइव कर पाता है क्योंकि इसके पास ये सारा प्रॉपर्टीज है, ठीक है। तो हम लोगों ने स्पाइंस के बारे में अच्छे से पढ़ लिया। अब दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका स्टेम, तना। अब तना क्या होता है, काफी थोड़ा मोटा होता है और तना ही यहाँ पे फोटोसिंथेसिस का काम करता है, ठीक है, क्योंकि आपको तना ही थोड़ा सा ग्रीन देखने को यहाँ पे मिलेगा। अब ये तना काफी मोटा होता है और चौड़ा होता है, ठीक है। अब ये ऐसा क्यों होता है, क्योंकि ये ज्यादा से ज्यादा वाटर को अपने में एब्जॉर्ब करके रख सके, इसलिए ये इसका स्ट्रक्चर ऐसा होता है, ठीक है। अब स्टेम के बारे में हम लोगों ने भी सीख लिया। अब आज इसका रूट्स के बारे में, ठीक, ये रूट्स के बारे में पढ़ते हैं। अब इसका रूट्स जो है नीचे होने के साथ साथ काफी दूर एरिया तक फैला होता है। अब ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अब रेगिस्तान में भी थोड़ा बहुत बारिश होता है, ठीक है, और जैसे ही बारिश होता है ये मैक्सिमम एरिया से वाटर को एब्जॉर्ब कर सके, इसलिए इसका रूट जो है फैला हुआ होता है। अब स्पाइंस के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया, स्टेम्स के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया और रूट्स के बारे में पढ़ लिया। और रूट्स के बारे में एक और पॉइंट आप याद कर लीजिए कि रूट्स कैसा होता है, शैलो होता है, ठीक है, खोखला टाइप का होता है, ताकि पानी को, फिर वही वाला बात है कि कुछ भी कैक्टस करेगा पानी का जरूरत को पूरा करने के लिए करेगा, ठीक है। अब रूट शैलो क्यों है? क्योंकि पानी का ज्यादा एब्जॉर्प्शन करके रख सके। अब एक चीज अगर आप लोग कैक्टस के पौधे को नजदीक से देखिएगा तो आप पाइएगा कि एक क्रीम जैसा लेयर पूरे पौधे पे होता है, ठीक है, वैक्स के जैसा। अब ये लेयर क्यों होता है? फिर से इसका वही रीजन है, ताकि ये कम से कम पानी का वाष्पीकरण होने दे, ठीक है, इसलिए ये सारा प्रॉपर्टीज कैक्टस में होता है। अब कैक्टस जो है बहुत तरह का होता है, ठीक है। अब एक और कैक्टस अगर आप ध्यान से देखिएगा तो आपको कुछ इस तरह से देखने को रेगिस्तान में मिलेगा। अब इसमें ये वाला जो पार्ट है आपको ढका हुआ मिलेगा, ठीक है, ये वाला पार्ट ढका हुआ मिलेगा और इसका ये वाला क्या हो जाएगा, रूट हो जाएगा, बोले तो जड़ हो जाएगा। तो ये वाला पार्ट क्या हो गया, जो आपका दूर ऐसे ऐसे थोड़ा सतह पे ही फैला हुआ है दूर तक, इसको हम लोग बोलते हैं स्टोलन, ठीक है। अब इसका क्या काम होता है, अगर बारिश का टाइम आ गया है, ठीक है, ये अपने आप को बहुत दूर तक फैला लेगी और नया नया जो है पौधे को पैदा कर देगा, ताकि ज्यादा से ज्यादा वाटर को एब्जॉर्ब कर सके, ठीक। और नया पौधा करने का इसका रेट इतना ज्यादा होता है, ये दो घंटे में इस काम को कर सकता है। मतलब दो घंटे में आपको जो है, आप देखिएगा कि यहाँ पे कुछ नहीं है, दो घंटे बाद आइए देखिए वहाँ पे आपको कैक्टस का छोटा सा पौधा मिल जाएगा। इतना स्पीड इन लोगों का काम करने का क्षमता होता है, ठीक है। और अगर बारिश का दिन अगर खत्म हो जाएगा तो स्टोलन क्या करेगा, इस छोटे-छोटे पौधे को मार के फिर से छोटा हो जाएगा और मेन पौधे पे आ जाएगा, ठीक है, या जितना इसका कैपेसिटी है पौधा रखने का उतने पे आ जाएगा। मतलब जरूरत के अकॉर्डिंग अपने आप को ये छोटा या बड़ा कर सकता है, ठीक है, स्टोलन के मदद से। इसी क्वेश्चन को यहाँ पे पूछा गया था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। H P V vaccine is use to treat, H P V टीका का उपयोग कहाँ होता है? ये क्वेश्चन जेएसएससी ने पूछा था सब इंस्पेक्टर 2019 वाले एग्जाम में। ऑप्शंस हमारे पास क्या-क्या अवेलेबल था? पहला ऑप्शन था एड्स, दूसरा ऑप्शन था स्वाइन फ्लू, तीसरा ऑप्शन था कार्विकल कैंसर, चौथा ऑप्शन था ट्यूबरकुलोसिस। और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number three, cervical cancer, ठीक है। इसके बारे में हम लोगों ने ऑलरेडी लेक्चर वन इस सीरीज में डिस्कस करके रखा हुआ है और यही टॉपिक से आप देखिए कितना मल्टीपल क्वेश्चन बार-बार पूछा जा रहा है, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है?
Dash is an intestinal parasites, मतलब आंत परजीवी कौन है इसमें से, ये आइडेंटिफाई करना है। ठीक है, ऑप्शंस हमारे पास क्या है, अमीबास, स्कैबिस, टेपवॉर्म या बोरेलिया। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, टेपवॉर्म। अब इंटेस्टिनल पैरासाइट या हम बोल सकते हैं कि आंत के परजीवी क्या-क्या होते हैं, तो छह परजीवी हमारे आंत में पाया जाता है। कौन-कौन सा परजीवी पाया जाता है? एक परजीवी का नाम है व्हिप वॉर्म, दूसरा परजीवी का नाम है टेप वॉर्म जो हमें ऑप्शन में दिया गया था, तीसरा परजीवी है हुक वॉर्म, चौथा परजीवी है कोकिडिया और पांचवा परजीवी है राउंड वॉर्म और छठा है जियार्डिया। ठीक है, तो ये छह पैरासाइट्स हमारे आंत में पाया जाता है। इन छह पैरासाइट्स का नाम बस थोड़ा सा आप देख लीजिए, whip worm, tape worm, hook worm, coccidia, round worm, giardia. ठीक है, आपको याद रह जाएगा, अगर यहाँ से क्वेश्चन आता है तो आप आसानी से इसको क्लिक कर लीजिएगा। ठीक है, अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन क्या है, dash is a butterfly shaped gland. ठीक है, एक तितली के आकार का ग्रंथि है, कौन सा ग्रंथि है? हमारे पास ऑप्शंस क्या क्या है, अंडाशय, थायराइड ग्रंथि, पीनियल ग्रंथि, हाइपोथैलेमस। हम लोगों ने जब ग्लैंड के बारे में पढ़ा था, इन सभी ग्रंथि को पढ़ा था, लेकिन हम लोगों ने इसके स्ट्रक्चर के बारे में शायद नहीं पढ़ा था और ये इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है, पूछ दिया गया है लेकिन आगे इस तरह का क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। ठीक है, और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, जो तितली के आकार के ग्रंथि है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, थायराइड ग्रंथि बोलते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर टू इसका सही जवाब है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और इस क्वेश्चन को देखते हैं। Yeast converts the sugars of wine grapes into, मतलब ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि अंगूर की चीनी को खमीर किस चीज में परिवर्तित कर देता है, एल्केलाइन में, एसिड में, बेस में, अल्कोहल में। एल्केलाइन बोले तो ये भी क्या होता है आपका, क्षारीय ही होता है। ठीक है, एसिड बोले तो ये क्या होता है, अम्ल। ठीक, बेस बोले तो क्या होता है, क्षार। ठीक, और ऑप्शन नंबर चार बोले तो अल्कोहल बोले तो क्या होता है, अल्कोहल ही होता है। ठीक है, शराब, अल्कोहल जो भी बोलिए अल्कोहल ही इसको लिख देते हैं। अब देखिए ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर थ्री सिमिलर है, तो ये दोनों आंसर हो ही नहीं सकता है। हमारे पास अब दो ऑप्शंस बच गए हैं, एक एसिड बच गया है, एक अल्कोहल बच गया है। अगर किसी को तुक्का मारना है तो इंग्लिश वाला ऑप्शन में देखिए वाइन, वाइन लोग क्यों पीता है, नशा में आने के लिए। ठीक, नशा किस चीज से होता है, अल्कोहल से होता है। तो इस तरह से भी आप लोग दिमाग लगा के क्वेश्चन को क्लिक कर सकते हैं और सही उत्तर तक पहुंच सकते हैं। बट आपको अपना दिमाग जो है थोड़ा सा ठंडा कैप्टन कूल के तरह रखना होगा और सही तरीके से सोचना होगा और दोनों ऑप्शन को आपको एग्जाम में मस्ट पढ़ना है। अगर आपको किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं आता है या आपको लग रहा है कि ये चैप्टर आपने पढ़ा ही नहीं है, ठीक है, उस क्वेश्चन में आपको ये चीज पक्का से करना है, ठीक। तो चलिए अब देखते हैं इसका सही आंसर क्या है और इसका सही आंसर अल्कोहल ही है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे होता क्या है, जो अंगूर होता है, ठीक है, उसमें कुछ ईस्ट को डाल दिया जाता है तो फिर क्या बन जाता है, वाइन बन जाता है और वाइन के साथ कार्बन डाइऑक्साइड भी बनता है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वाइन के साथ क्या बनता है या कार्बोहाइड्रेट के साथ क्या बनता है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग इस चीज़ को अच्छे से याद रखेंगे और कितना अच्छा डायग्राम है ये, तो आराम से ही याद रहेगा, ठीक है। अंगूर है यहाँ पे और कुछ यहाँ पे कीड़ा डाल दिया गया है और क्या बन गया हमारे पास, सॉलिड सा वाइन बन के रेडी हो गया है, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं वाइन पीने के बाद और इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। डैश प्रक्रिया है जिसके द्वारा कोशिका विभाजन के बाद दो कोशिकाओं को विभाजित किया जाता है। ऑप्शंस क्या है हमारे पास, मियोसिस जिसको हम लोग बोलते हैं अर्धसूत्रण, साइटोकाइनेसिस, सेल साइकिल या साइटोप्लाज्म। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, साइटोकाइनेसिस, ठीक है। यहाँ पे देखिए ऑलरेडी मैंने यहाँ पे ऑप्शन को जो है लिख रखा है कि साइटोकाइनेसिस का क्या मतलब होता है, ठीक है। The physical process of cell division which divides the cytoplasm of parental cell into two daughter cells, ठीक है। इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, साइटोकाइनेसिस बोलते हैं, ठीक। ये क्वेश्चन कहाँ से आया हुआ है, इसी साइटोकाइनेसिस पे पूरा का पूरा एक चैप्टर एनसीईआरटी में दिया गया है। चैप्टर का क्या नाम है, कोशिका चक्र, मतलब क्या हो गया, सेल साइकिल, और कोशिका विभाजन मतलब क्या हो गया, सेल डिवीजन, ठीक। यहाँ पे पूरा साइटोकाइनेसिस के बारे में ही बताया गया है। तो अगर आपको पूरा डिटेल में जानना है तो आप क्लास इलेवन का एनसीईआरटी इजीली अवेलेबल है, मोबाइल से निकालें या लैपटॉप से निकालें, एनसीईआरटी का जो है वेबसाइट में जाइए, क्लास इलेवन BIOLOGY का वहां से डाउनलोड कर लीजिए। इसको शेयर करने का कोई जरूरत नहीं है telegram के थ्रू, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और इस क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन क्या है, मिट्टी में एक नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है, मतलब ऐसा कौन सा बैक्टीरिया है जो हमारे मिट्टी में नाइट्रोजन की मात्रा को ठीक करता है। ऑप्शन हमारे पास क्या है, बड़ा भयानक सा ऑप्शन है, देखिए क्या लिखा हुआ है, Bradyrhizobium, option number two Rhizobium, option number three Frankia, option number चार एजेडोबैक्टर। अगर ये क्वेश्चन किसी को नहीं आता है, आप इस क्वेश्चन को इंग्लिश में पढ़ें, हिंदी में पढ़ें, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। अगर आता है तो आप इसको सीधा क्लिक कीजिए, नहीं आता तो आगे बढ़ जाना है बिना इमोशन क्वेश्चन पे दिखाए, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होता है, राइजोबियम, ऑप्शन नंबर टू। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बल जो मांसपेशियों के संकुचन के परिणाम स्वरूप होता है। ठीक, संकुचन का मतलब क्या होगा? कॉन्ट्रैक्शन। तो ऐसा कौन सा बल होगा? Magnetic force, muscular force, human force या ग्रेविटेशनल फोर्स। ये ऑप्शन अगर किसी को लग रहा है कि सही है तो आपको देखिए मार्केट में एक बहुत अच्छा चीज मिलता है जिसका क्या नाम है, सल्फास, वो खा सकते हैं। ठीक है, तो, <laughs> तो और ये भी ऑप्शन के लिए आप जो है उस चीज को खा सकते हैं। ठीक है, अब बच गया दो और तीन ऑप्शन। ठीक है, उसको कोई चीज खाने का जरूरत नहीं, उसे बस बुक पढ़ने का जरूरत है। ठीक, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number two, muscular force. ठीक, यहाँ पे सीधा सीधा लिखा हुआ है मांसपेशियों के संकुचन के परिणाम स्वरूप, तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर टू या ऑप्शन नंबर थ्री। तो ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? दांतों की सुरक्षा करता है, कौन करता है? ऑप्शन नंबर वन क्या है? Root, option number two crown, option number three enamel या ऑप्शन नंबर फोर डेंटिन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री इनामेल। और ये स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट होता है हमारी बॉडी का, कहाँ पाया जाता है? हमारे दांत में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Centrioles are only found in, किस में पाया जाता है centrioles? Plant cell, animal cells, human cells या माइक्रो सेल्स। तो सेंट्रियोल्स क्या होता है? स्केलेटन टाइप का स्ट्रक्चर होता है कोशिका के लिए। ठीक है, और प्लांट सेल में इसका कोई जरूरत नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि प्लांट सेल में इसके बदले स्प्लेंडर्स का यूज होता है, इसलिए इसका आंसर प्लांट सेल तो नहीं हो सकता है। ठीक है, इसका सही आंसर हो जाएगा यह सिर्फ और सिर्फ एनिमल सेल्स में ही पाया जाता है। ठीक है, अब चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देख। The botanical name of tea is, मतलब कि चाय का वानस्पतिक नाम क्या है? और ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है। ठीक, ऑप्शंस हमारे पास क्या है? Oryza sativa, Solanum melongena, option number three Allium cepa, option number चार कैमेलिया सिनेसिस। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? Camellia sinensis, option number four. ठीक है, तो इसी के साथ हम लोग इस वीडियो को समाप्त करते हैं। और अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय झारखंड।